बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा जो टॉपिक है ये है प्रॉब्लम नंबर ट्वेल्व और इसके मैंने यहाँ पे ना हेडिंग दे दी है यहाँ पे ताकि आपको पता चल जाए कि इनफैक्ट ये प्रॉब्लम किस चीज़ के बारे में। प्रॉब्लम आपने ऑब्वियसली पढ़ी होगी पहले, ऑलरेडी शायद पता हो तो, लेकिन इसको हम टाइटल दे सकते हैं इस प्रॉब्लम को bad debts without del creditor commission. यानी एक तो होता है ना ऑर्डिनरी कमीशन, एक होता है डेल क्रेडिटर कमीशन। तो इसमें डेल क्रेडिटर कमीशन उसको नहीं मिल रहा है और बैड डेट्स हो गए। यहाँ मैं छोटी सी आपको एक बात बताऊंगा, उसको आपने अच्छी तरह समझ लेना है। अगर आपको ये बात समझ लग गई तो हमारा समझिए कि क्वेश्चन खत्म हो गया, क्योंकि ओवरऑल सारे का सारा क्वेश्चन उसी तरह है जिस तरह हम लोगों ने पिछले क्वेश्चंस किए हैं। इसमें जो चीज़ नई आई है ना उसको सिर्फ हमें समझना है कि वो नई चीज़ कौन सी है, और वो नई चीज़ सिर्फ क्या है, ये bad debts without del creditor commission. तो दो टॉपिक इनफैक्ट इसके बन सकते हैं, bad debts without del creditor commission और bad debts with del creditor commission. जो तेरहवीं प्रॉब्लम है वो bad debts with del creditor commission होगी। अब हमें इसी को समझना है कि bad debts without del creditor commission का मतलब क्या है। Bad debts without del creditor commission का मतलब है कि उसके बैड डेट्स हुए हैं। बैड डेट्स होते हैं कि जब उसने उधार पर चीज़ें बेची और उधर से उसको पैसे नहीं मिले, यानी क्रेडिट सेल की थी और क्रेडिट सेल के पैसे उसको नहीं मिले, लेकिन साथ ही साथ पैसे भी नहीं मिले, बैड डेट्स हो गए और डेल क्रेडिटर कमीशन भी consignor कंसाइनी को नहीं दे रहा था। उसके अंदर हमें क्या करना है, इसमें एक चीज़ मैं बड़े वाज़ेह तौर पर आपको बताऊं और आप वाज़ेह तौर पर सुन लो कि हमें फोकस इस पर नहीं करना है कि विदाउट या विद, क्योंकि उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्वेश्चंस के ऊपर। ये बहुत ज़रूरी है कि साथ ये आया हुआ है या नहीं। अब इसी के मैं ऑप्शंस आपको बता रहा हूं, ध्यान से सुन लो। एक तो इस तरह हो सकता है कि सोचो कि ये बैड डेट्स दिए हुए ही नहीं है, बैड डेट्स हुए ही नहीं है और उसने चाहे उधार पे ही आइटम बेचे थे। सपोज कर लो दस आइटम उसने बेच दिए और दस के दस के उसको पैसे मिल गए और उसको साथ डेल क्रेडिटर कमीशन मिल रहा था, पैसे भी मिल गए और डेल क्रेडिटर कमीशन मिल रहा था, तो consignor को कोई नुकसान नहीं, कंसाइनी को भी कोई नुकसान नहीं। ये बिल्कुल नॉर्मल क्वेश्चन है जैसे कि आम क्वेश्चंस होते हैं कि डेल क्रेडिटर कमीशन भी मिल रहा है और पैसे भी सारे के सारे रिकवर हो गए, तो क्वेश्चन पर कोई एडिशनली फर्क नहीं पड़ेगा, नॉर्मल क्वेश्चन होगा। तो इसे हमें यानी ये नहीं घबराना कि नहीं जी इसके अंदर तो डेल क्रेडिटर कमीशन आ गया तो अब हमें करना पड़ेगा। कई पीछे हमने प्रॉब्लम्स की हैं जिसके अंदर डेल क्रेडिटर कमीशन दिया हुआ है। हम क्या करते थे, ऑर्डिनरी कमीशन और डेल क्रेडिटर कमीशन को हम ऐड कर देते थे और टोटल सेल पर हम ले लेते थे, आपको याद होगा। और consignment के डेबिट साइड पर उसको लिख दिया जाता था और कंसाइनी को भी ऑब्वियसली पोस्ट होता है उसके अकॉर्डिंगली, कोई फर्क नहीं पड़ता था। डेल क्रेडिटर कमीशन के पहले भी क्वेश्चन आए, लेकिन क्यों नहीं फर्क पड़ता था, क्योंकि साथ बैड डेट्स नहीं होते थे। तो एक चीज़ तो ये है कि अगर आपको बैड डेट्स नहीं दिए हुए और डेल क्रेडिटर कमीशन साथ दिया हुआ है और पैसे सारे रिकवर हो गए हैं तो कोई क्वेश्चन पर फर्क नहीं पड़ता।
अब है कि उसको डेल क्रेडर कमीशन नहीं दे रहा, वो नहीं दे रहा है, डेल क्रेडर कमीशन नहीं दे रहा है। अब अगर आपको पैसे पूरे हो मिल जाते हैं, उसने क्रेडिट पे ही बेच दिया और पैसे अभी भी पूरे मिल गए और डेल क्रेडिटर कमीशन नहीं दे रहा था, तो बाय चांस बाय लक उसकी लक अच्छी थी कि डेल क्रेडिटर कमीशन नहीं दे रहा और पैसे भी रिकवर हो गए हैं, तो कोई फर्क पड़ेगा क्वेश्चन पर? कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि बैड डेट्स नहीं हुए। और अगली जो चीज़ है उसमें यह है कि वो बैड डेट्स हो गए हैं, अब बैड डेट्स हो गए हैं। पहले मैंने दोनों जो आपको एग्जाम्पल बताया उसमें बैड डेट्स नहीं है, डेल क्रेडिटर कमीशन मिले ना मिले कोई फर्क नहीं पड़ता अगर बैड डेट्स नहीं हुए तो, चाहे उसको मिल रहा है चाहे नहीं मिल रहा, बैड डेट्स नहीं हुए तो क्वेश्चन पर कोई फर्क नहीं पड़ता। अब अगली चीज है कि अब ये साथ आ गया है, अब हो गए हैं बैड डेट्स। अब अगर उसको बैड डेट्स हो गए ना और साथ डेल क्रेडिटर कमीशन भी उसको मिल रहा है, बैड डेट्स भी हो गए हैं और डेल क्रेडिटर कमीशन भी मिल रहा है, तब भी क्वेश्चन पर कोई फर्क नहीं पड़ता, नॉर्मल चलेगा। क्यों? क्योंकि एक तरह के वो उसको पैसे दे रहा है और चूंकि उसको डेल क्रेडिटर कमीशन दे रहा है consignor कंसाइनी को, तो कंसाइनी के अगर बैड डेट्स हो गए पैसे उधर से उसको नहीं मिलते तो consignor ने उससे पूरे के पूरे पैसे ले लेने हैं, तो क्वेश्चन पर कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा, सिर्फ कंसाइनी को पर्सनली लॉस होगा लेकिन नॉर्मल ही रहेगा। तो तीन केस में तो क्वेश्चन पर फर्क ही नहीं पड़ रहा। पहले जिसमें ये नहीं दिया हुआ और डेल क्रेडिटर हो या ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता। दूसरा बैड डेट्स आ गए और साथ डेल क्रेडिटर भी दिया हुआ है तो कोई फर्क नहीं पड़ता। तीनों में अगर ये तीन केस आ जाए ना तो नॉर्मल क्वेश्चन है, आप सुकून से बैठ के नॉर्मली तरीके से कर लेना, सिर्फ एक से फर्क पड़ेगा और वो ये प्रॉब्लम है बारहवीं कि बैड डेट्स हुए हैं लेकिन साथ डेल क्रेडिटर कमीशन consignor नहीं दे रहा है, तो फर्क पड़ता है थोड़ा सा। फर्क इतना ही पड़ेगा, सोचो जरा क्या फर्क पड़ता होगा कि डेल क्रेडिटर कमीशन उसको दे नहीं रहा लेकिन बैड डेट्स हो गए हैं, तो उसको लॉस होगा consignor को कि उधर से जो पैसे कंसाइनी ने लेने थे वही तो उसने देने थे consignor को, अब उधर से उसको पैसे मिलेंगे नहीं, वो क्या सर बैड डेट्स हो गए। अब वो जो बैड डेट्स हो गए उसके पैसे consignor को नहीं मिलने, तो consignor को उसे अपना लॉस कंसिडर करना पड़ेगा, तो consignment पर फर्क पड़ेगा। तो इसका मतलब सिर्फ यही केस है, आम आप यूं कहो कि सिर्फ ये स्पेसिफिक केस है जिससे आपके consignments अकाउंट्स में फर्क पड़ता है, बाकी नॉर्मली कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, नॉर्मल प्रॉब्लम की तरह आप उसको कर दोगे। यानी bad debts without del creditor commission, इसको आपने नोट डाउन कर लेना है। अब हम इस प्रॉब्लम को करेंगे सॉल्व। अगर आपको पॉइंट्स ये समय लग गए तो आसानी रहेगी। और एक अगला पॉइंट वो भी आपको मैं साथ ही बता दूं, कमीशन पर कोई फर्क नहीं पड़ता, कमीशन उसको टोटल सेल पे ही मिलता है कंसाइनी को, चाहे बैड डेट्स हो चाहे बैड डेट्स ना हो। सपोज कि अगर उसने दस आइटम बेचे हैं उसमें से एक के पैसे नहीं मिले, तो क्या उसको नौ आइटम का कमीशन मिलेगा या दसवें का मिलेगा? दसवें का भी मिलेगा उसको टोटल पर, क्योंकि उसको सेल पर मिलता है, उसको इस पर नहीं मिलता कि पैसे रिकवर होंगे तो तुम्हें कमीशन जाएगा, पैसे रिकवर नहीं होंगे तो नहीं जाएगा, ऐसा नहीं है। कमीशन उसको टोटल सेल पे ही मिलता है।
ये बात भी आपने क्लियर कर लेनी है। तो यही इसके पॉइंट्स हैं जिनकी वजह से कंफ्यूजन होती है, वो मैंने आपको बता दिए। अब हम चलते हैं इसके सोल्यूशन की जानिब और पहले क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। बात कर रहे हैं Rizwan of Gujranwala sent 100 sewing machines to Aslam. Rizwan है यहाँ पर consignor, असलम है यहाँ पर consignee. Aslam of the Hong Kong at 650 पर मशीन, यानी 100 सिलाई की मशीनें हैं उसने, अ, रिजवान ने असलम को भेजी हैं, 650 की एक मशीन है। हम क्या करेंगे, 650 को 100 से कर देंगे मल्टीप्लाई, तो ये आ जाएगा 65,000। ये आ जाएगी वही कॉस्ट consignment की जो कि consignment अकाउंट की डेबिट साइड पे जाती है। किस रेफरेंस से? Goods sent on consignment account. The consignor paid rupees 2000 for packing and dispatching charges. Consignor ने पे किए हैं, तो consignor ने पे किए हैं तो ऑब्वियसली ये डायरेक्ट एक्सपेंस होते हैं। ये 2000 हैं जो इसने पैकिंग और डिस्पैचिंग के पे किए हैं, तो ठीक है, ये भी consignment के डेबिट साइड पे जाएंगे और रेफरेंस कैश का आएगा क्योंकि consignor ने पे कर दिए हैं। Aslam immediately after receiving the consignment accept a bill for rupees 40,000 rupees. Bill, bill mean bill, receivable bill payable यानी बिल ऑफ एक्सचेंज। जब उसको चीज़ें मिली तो उसने एक बिल एक्सेप्ट कर लिया। ये एज अ सिक्योरिटी या एडवांस के तौर पर नॉर्मली किया जाता है। तो जो एक्सेप्ट करता है, जैसे असलम है, नॉर्मली कंसाइनी एक्सेप्ट करता है और consignor ड्रॉ करता है। तो जो ड्रॉ करता है वो रिसीवेबल की एंट्री पास करता है और जो एक्सेप्ट करता है वो पेएबल की एंट्री पास करता है। तो जब रिसीवेबल आपको समझ लग गया तो रिसीवेबल तो होता है एसेट, तो इसका मतलब है आगे कोई ना कोई पर्सन भी तो होना चाहिए ना जिसे क्रेडिट करना है। तो अब चूंकि रिसीवेबल की एंट्री consignor पास कर रहा है तो क्रेडिट में consignor का नाम तो नहीं आएगा ना, एक कंसाइनी का नाम आएगा। और दूसरी बात यह है कि वहां कोई ना कोई पर्सन आना है, ये नहीं हो सकता कि वहां पे कोई पर्सन हो ही ना और वो कंसाइनी होना है। यानी ऐसे नहीं हो सकता कि हमने तुमको बिल ये दे दिया और ये भी ना पूछा कौन हो तुम। कोई ना कोई पर्सन ऑब्वियसली वहां पर होना है जिसको आपने बिल दिया है। तो एक तो चीज ये क्लियर हो जानी चाहिए। अच्छा, दूसरी बात यह है कि इससे consignment पर फर्क नहीं पड़ता, कोई फर्क नहीं पड़ेगा consignment के ऊपर, क्योंकि ये इसमें बिल रिसीवेबल और कंसाइनी और कंसाइनी के पास consignor डेबिट और बिल पेबल क्रेडिट, तो इसमें consignment तो कहीं पे भी नहीं आ रहा। तो इस वजह से हम consignment के अकाउंट में इसका कोई इंपैक्ट नहीं होता। यही वजह है कि आपको पता होना चाहिए कि अगर आप खाली consignment अकाउंट बना रहे हो तो इस वाली को आपने जस्ट इग्नोर कर देना है। लेकिन अगर consignor कंसाइनी के अकाउंट्स बन रहे हैं तो उसमें ये एडजस्ट ऑब्वियसली होगा। ये क्लियर हो गया होगा सब यहां तक। After some time Aslam reported that 80 machines were sold for rupees eight eight seventy five each. 875 की उसने एक मशीन बेची और 80 मशीनें बेची हैं, तो 80 को हम मल्टीप्लाई करेंगे 875 के साथ सो that के टोटल सेल आ जाए। और ये जो सेल होती है ये consignment अकाउंट की क्रेडिट साइड पर आ जाती है।
अब वो कहता है कि and expenses being on the freight 3000, ये अब, अ, कंसाइनी के हैं। फ्रेट जो कि डायरेक्ट एक्सपेंस होता है, क्योंकि फ्रेट होता है किराया गाड़ी का, जो वो सामान अपने गोदाम, अ, गोदाम तक लेके गया है, तो गोडाउन तक जाते हुए जो भी खर्चा हुआ वो 3000 का हुआ। तो ये डायरेक्ट होगा क्योंकि ये रास्ते का एक्सपेंस है, और जो रास्ते का एक्सपेंस होता है वो सारे का सारा डायरेक्ट होता है क्योंकि ये नॉन रिकरिंग होता है। ऑन गोडाउन रेंट, उसने जो गोडाउन रेंट पे किया है वो 250 है, एंड ऑन इंश्योरेंस रुपीज 500, और इंश्योरेंस उसने 500 रुपये पे किए। अब आप 500 ये और 250 ये 750 और 3000, तो 3750 उसके एक्सपेंस हो गए कंसाइनी के। ये भी consignment अकाउंट की डेबिट साइड पे जाएंगे ऑब्वियसली, और अलग बात है कि कंसाइनी के अकाउंट को भी हमें इसको पोस्ट करना होता है। Aslam is entitled to a commission 9% on sales, on sales, ये वो ऑन सेल्स ना भी लिखे तो 9% कमीशन भी लिख दे तो हमें ऑब्वियसली सेल्स पर ही लेना होता है, तो टोटल सेल पर हम ये लेंगे। टोटल सेल पर, टोटल सेल हमें कहाँ से मिलेगी, जो हमने यहाँ से, अ, की है ना, ये वाली 875 को हमने जो मल्टीप्लाई किया 80 के साथ, जो रिजल्ट आएगा उसको हम 9% कैलकुलेट कर लेंगे। ड्यू टू इनसॉल्वेंसी, अब इस चीज़ से पता चलता है कि बैड डेट्स हो रहे हैं इनसॉल्वेंसी से। इंसॉल्वेंसी मतलब कि वो इंसॉल्वेंट हो गया, जिनसे पैसे लेने थे और उन्हें पैसे नहीं मिले। Due to insolvency of a customer, एक ही कस्टमर है हु परचेज्ड 4 मशीन, लेकिन उसने मशीनें 4 खरीदी हुई हैं। फेल टू पे एनीथिंग, उसने कुछ भी पे नहीं किया, रुपया एक भी नहीं मिला, मशीनें 4 ख-, उसने खरीदी हुई थी लेकिन वो इंसॉल्वेंट हो गया और इंसॉल्वेंट होने की वजह से उससे हमें एक रुपया भी नहीं मिला है। हो सकता है कि कुछ पैसे मिल जाए, बाकी इंसॉल्वेंट हो जाए, ऐसा भी केस हो सकता है, लेकिन यहाँ पर टोटल जो पैसे हैं वो सारे के सारे बैड डेट्स हो गए हैं। अब इन बैड डेट्स का हमें रिकॉर्ड करना है। अब इसकी ट्रीटमेंट क्या होगी, बस ये इसी से क्वेश्चन पर फर्क पड़ रहा है। अब यहां पर आप देखो 9% कमीशन है, डेल क्रेडिटर कमीशन का पूरे क्वेश्चन में कहीं जिक्र नहीं आया, तो हम क्या कहेंगे, इंसॉल्वेंसी है मतलब बैड डेट्स हैं, लेकिन पूरे क्वेश्चन में कहीं डेल क्रेडिटर कमीशन की बात नहीं हुई, तो इसका मतलब विदाउट डेल क्रेडिटर कमीशन है। तो टॉपिक क्लियर हुआ, bad debts without del creditor commission. तो फर्क क्या पड़ता है, ऑब्वियसली consignor का नुकसान है, उसका लॉस है consignor का, ये बात समझ लग रही होगी आपको, consignor का लॉस है। अच्छा देखो, जब से अब, अब हमें समझना है कि इसकी ट्रीटमेंट क्या है। बहुत आसान है, 4 मशीन है ना, इसकी हमें देखना है कि 4 मशीनों की प्राइस कितनी थी जो हमने लेनी थी उस कस्टमर से, वो सिर्फ हमें इवेलुएट करनी है। इसका मतलब इस 4 को हम मल्टीप्लाई करेंगे इस 875 के साथ जो कि एक की सेल प्राइस है, क्योंकि कस्टमर से इसी कीमत पे तो हमने पैसे लेने थे। अब एक गलती जो बच्चे अक्सर कर देते हैं क्वेश्चन करते हुए, इन 4 को मल्टीप्लाई कर देते हैं कॉस्ट के साथ। कॉस्ट के साथ नहीं करना। देखो कस्टमर को बेचा है तो सेल प्राइस है ना, तो सेल प्राइस को मल्टीप्लाई करेंगे हम 4 के साथ।
अब ये गलती क्यों होती है? क्योंकि क्लोजिंग स्टॉक जब हम निकाल रहे होते हैं तो वो कॉस्ट पे आता है, वो तो आना ही कॉस्ट पे चाहिए, लेकिन ये सेल प्राइस पर होगा क्योंकि कस्टमर से पैसे हमने जिस कीमत पर उसको बेचा है उसी कीमत पे ही तो हम उसका इवेलुएट करेंगे कितने पैसे हमें नुकसान हुआ। तो अब हम सिंपल इस चार को 875 से करेंगे मल्टीप्लाई, तो उसके आ जाएंगे कि इस कस्टमर से हमने इतने पैसे लेने थे। अब देखो जब सेल हुई थी तो हमने टोटल पैसे यानी इन 80 मशीनों के, इन्हीं 80 में ही तो ये चार शामिल हैं, मतलब 76 के पैसे मिल गए और चार के नहीं मिले। तो हमने क्या किया था, इस consignment की जो टोटल अमाउंट है उसको consignment अकाउंट की क्रेडिट साइड पे लिखा हुआ, यही एंट्री करते हैं ना हम जब सेल होती है कि कंसाइनी से पैसे लेने हैं, यानी Aslam account to consignment account, तो consignment की क्रेडिट साइड पे लिखा हुआ है। अब इन चार के पैसे मिलने नहीं है, इसी एंट्री को ये जो हमने पहले पास की है कि असलम अकाउंट टू consignment, इसी को हम रिवर्स कर देंगे क्योंकि ये लॉस है और लॉस है consignment का, तो ये consignment को ही हमने कम करना है। सेल की वजह से consignment बढ़ी थी तो इस लॉस की वजह से consignment कम हो जाएगी, तो हम यही एंट्री रिवर्स कर देंगे। क्या बनेगी? Consignment account to consignee account, यानी बैड डेट्स की। अब इस केस को आप समझ जाओ कि bad debts without del creditor commission की एंट्री क्या होती है, simple consignment to consignee. Consignee यहां पर असलम है तो हम कह सकते हैं consignment टू असलम अकाउंट। इसका मतलब है जितनी रकम ये आएगी ना, चार को इस 875 से मल्टीप्लाई करके उस रकम से हमने consignment को डेबिट कर देना है। और कंसाइनी का जब हम अकाउंट बनाएंगे उसमें consignment का रेफरेंस देकर उसको कंसाइनी के भी क्रेडिट साइड पर लिखेंगे। बस इतनी सी बात है। Show the necessary accounts in the books of Rizwan. सिर्फ consignor की बुक के अंदर हमें नेसेसरी अकाउंट्स बनाने हैं। नेसेसरी अकाउंट तीन है जी consignor की बुक के अंदर। कौन कौन से? Consignment अकाउंट ऑब्वियसली है, और गुड्स सेंट ऑन consignment जो कि बिल्कुल ही ना होने के बराबर होता है, और तीसरा कंसाइनी अकाउंट यानी कि असलम अकाउंट। ये तीन बनने हैं। अब आइए हम इसका Solution देखते हैं। क्वेश्चन अगर आपको समय लग गया है तो समझे कहानी एंड हो गई। In the books of Rizwan consignor consignment account आ गया, date reference amount, date reference amount. अब सबसे पहले तो ये पैंसठ हज़ार आ गया, कहाँ से आ गया? ये इस सौ को इस छः सौ पचास से मल्टीप्लाई कर दिया, लिख दिया ये पैंसठ हज़ार। उसके बाद उसने कुछ एक्सपेंस किए हैं दो हज़ार के, तो ये आ जाएंगे कैश के रेफरेंस से ये दो हज़ार, यानी पैकिंग एंड डिस्पैचिंग। उसके बाद नेक्स्ट चलें तो वो कहता है असलम ने बिल, बिल के consignment में मैंने बताया कोई फ़र्क नहीं पड़ता यहाँ पर, क्योंकि इसका कंसाइनी consignor के साथ रिलेशन है, क्योंकि बिल रिसीवेबल बिल पेबल आ रहा होता है उसके अंदर, consignment है नहीं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। इसको हम नेक्स्ट अकाउंट्स में एडजस्ट करेंगे। तो ये फिलहाल आप इसको अंडरलाइन कर लेना या हाईलाइट कर लेना सो that आपको याद रहे कि इसको भी अभी एडजस्ट करना है। After some time Aslam reported 80 machine sold for 875 each. 875 को हम करेंगे 80 से मल्टीप्लाई तो टोटल पैसे आ जाएंगे 70,000। अब असलम का रेफरेंस, क्योंकि consignment क्रेडिट होगी और असलम से पैसे लेने हैं, यानी Aslam account to consignment account, consignment account credit हो रही है, इस तरफ असलम का रेफरेंस देंगे यानी सेल्स, और 70,000 ये यहाँ पर लिख देंगे 70,000। ये यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। कहाँ से आया? 875 को 80 से मल्टीप्लाई किया तो आपके पास 70,000 ये आ गया।
अच्छा, उसके बाद है जी हमारे पास, अच्छा 80 मशीनें बिकी हैं तो इसका मतलब 20 अनसोल्ड भी हैं। अब इस पूरे क्वेश्चन में नहीं बताता, लेकिन आपने ये सबसे पहले नोट डाउन रखना है कि अनसोल्ड है या नहीं, अनसोल्ड है या नहीं, ये चीज़ आपने साइड पे लिख लेनी है पेपर पर। अनसोल्ड है क्लोजिंग स्टॉक निकलेगा, अनसोल्ड है क्लोजिंग स्टॉक निकलेगा, ये चीज़ आपने रख लेनी है ध्यान में। अच्छा, अब यहाँ तक लगी समझ। और उसके बाद उसके expenses, expenses being on the freight 3000, godown 250, insurance 500, तो 3750 की आगे 3750 ऐड करने से असलम के रेफरेंस से consignment के डेबिट साइड पे आ जाएंगे। उसके बाद है 9% कमीशन, तो वो सेल पर लेना है तो 70,000 का 9% हम लेंगे, जो ये नीचे है। Commission is equal to 70,000 multiply 9% is equal to 6,300। तो 9% का मतलब नाइन बाई हंड्रेड, आप इसको कैलकुलेट करो तो 6300 ये आ जाएगा यहाँ पर 6300। असलम का रेफरेंस और कमीशन अमाउंट, consignment डेबिट होती है ऑब्वियसली, ये भी एक तरह का एक्सपेंस है, consignment डेबिट होगी, इस तरफ आ जाएगा। यहाँ तक कमीशन हो गया। उसके बाद है जी बैड डेट्स का। अब ये बैड डेट्स 4 मशीनों का है तो 4 को हम 875 से करेंगे मल्टीप्लाई, वो बनेगा आपके पास 3500। और ये प्रोबेबली मैंने पता नहीं कैलकुलेट किया है, हाँ ये किया हुआ है। बैड डेट्स अमाउंट है 875, इसको हमने 4 से किया मल्टीप्लाई तो कितना आ गया 3500। ये वो रकम है जिससे क्या करना है, पहली एंट्री को रिवर्स कर देना। जो ये वाली हुई थी ना, consignment क्रेडिट हुई थी सेल की वजह से, अब consignment डेबिट हो जाएगी बैड डेट्स की वजह से। यानी अगर सेल वाली याद है तो बैड डेट्स वाली ऑब्वियसली सी बात है वो भी होगी आपको। तो असलम अकाउंट का रेफरेंस देके ब्रैकेट में बैड डेट्स और ये 3500 यहाँ तक आ गया। अब रह गया क्लोजिंग स्टॉक, चूंकि 20 आइटम जो है वो नहीं बिके, क्योंकि वो क्या कहता है 80 बिके हैं, 100 भेजे थे तो 20 अनसोल्ड है। उसकी कैसे निकालते हैं वैल्यू, हम फॉर्मूला होता है ना हमारे पास, consignment stock is equal to total cost plus direct expenses consignor के प्लस डायरेक्ट एक्सपेंस कंसाइनी के, इफ एनी, अगर कोई हो तो। और हम डिवाइड कर देंगे उसको टोटल यूनिट्स पर और मल्टीप्लाई कर देंगे उसको अनसोल्ड के साथ। अनसोल्ड तो 20 हैं, टोटल कितने हैं वो 100 है, 100 मशीनें सिलाई की उसने सेंड की हैं। अब टोटल कॉस्ट कहाँ से मिलेगी, जो कि हमने इसको इससे मल्टीप्लाई किया, या हम इसको ये भी कह सकते हैं कि ये जो 65,000 आ रही है, ये, ये वाली, ये पहले दो आइटम ही तो होते हैं इसके consignment के, यानी जो consignor ने पे किए हुए हैं, यानी consignor के डायरेक्ट एक्सपेंसेस और गुड्स सेंट ऑन consignment के आगे जो रकम होती है, ये दो आइटम, इन दोनों को हम ऐड करेंगे। लेकिन ये वाले सारे नहीं होते, इसमें से अगर कोई डायरेक्ट है तो वो ऐड होता है। तो डायरेक्ट यहाँ पर है कंसाइनी का, जो कि वो कहता है फ्रेट 3000, क्योंकि गोडाउन रेंट जो है ये रिकरिंग है, रेंट उसने बार बार देना है, हर महीने देना है, तो इसका मतलब ये रिकरिंग है, तो ये डायरेक्ट नहीं है। तो गोडाउन रेंट से ऑनवर्ड इंश्योरेंस है, तो ये भी वहाँ की इंश्योरेंस है। अगर ये इंश्योरेंस इन ट्रांजिट होती तो फिर ये ऐड होती, क्योंकि वो रास्ते की इंश्योरेंस होनी थी। अच्छा, ये 3000 भी ऐड हो जाएंगे, तो आपको समझ लग गया होगा कि पैंसठ हज़ार जमा दो हज़ार जमा तीन हज़ार, सौ पे डिवाइड बीस से मल्टीप्लाई तो चौदह हज़ार। ये अब consignment की क्रेडिट साइड पे आता है क्योंकि क्लोजिंग स्टॉक है, क्योंकि एंट्री होती है consignment stock to consignment account, तो consignment अकाउंट होगा क्रेडिट, इस तरफ आएगा चौदह हज़ार, ये लिख देंगे। टोटल करो चौरासी हज़ार, इनमें से ये सारा डिफरेंस निकालो तो क्रेडिट साइड ज़्यादा आ रही है चौंतीस पचास से, तो इसका मतलब क्रेडिट साइड ज़्यादा है तो प्रॉफिट हुआ, balance carry down profit on consignment ये आ जाएगा चौंतीस पचास। दोनों साइड है चौरासी हज़ार चौरासी हज़ार eighty four thousand eighty four thousand पे इक्वल हो जाएंगी और डबल लाइन डबल लाइन और consignment अकाउंट हो गया यहाँ पे फिनिश। अब है जी उसके बाद next goods sent on consignment account. इसमें आपको पता है इस तरफ consignment का रेफरेंस, इस तरफ ट्रेडिंग का रेफरेंस और पैंसठ हज़ार पैंसठ क्लोज एंड हो गया। उसके बाद लास्ट है कंसाइनी अकाउंट। कंसाइनी से सिर्फ हमने वो टोटल जो हिसाब खाता है ना जितने की उसने सेल की है उसी का ही तो पैसा लेना होता है, तो इस तरफ इसका रेफरेंस ही नॉर्मली यही एक ही आता है जितने की उसने सेल की हुई है टोटल सेल डेबिट साइड पे, कि consignor हमारा कंसाइनी जो है यानी असलम वो हमारा डेटर बन गया है यहाँ पर। Consignment अकाउंट सेल्स सेवेंटी थाउजेंड और इधर उसके जितने खर्चे हैं, कोई एडवांस वगैरह उसने दिया हुआ है या कोई बिल एक्सेप्ट किया हुआ है, वो सारे के सारे यहाँ पे आते जाएंगे, बस ये उसमें से लेस हो जाएंगे और बाकी जो बैलेंस बचता है वो हमने उससे या तो लेना है या उसने दे दिया है। तो अब आप देखो सेवेंटी थाउजेंड ये कहाँ से आया, जो उसने सेल की है आठ सौ पचहत्तर को हम मल्टीप्लाई कर दिया था अस्सी के साथ, जो कि सेल की थी, जिसकी एंट्री हुई थी सेल की हमने एंट्री की थी यहाँ पर consignment अकाउंट क्रेडिट और असलम अकाउंट यहाँ पर डेबिट हुआ था, Aslam account to consignment account. Aslam जो कि डेबिट हो रहा है तो इस तरफ लिखेंगे और रेफरेंस किसका आ जाएगा, consignment का, और ये आ जाएगा सेवेंटी थाउजेंड, ये लिख दिया। बाकी एक्सपेंसेस हैं, वो उसमें एक्सपेंसेस है और कुछ उसने एडवांस वगैरह वो दिया हुआ है। बिल रिसीवेबल एंट्री इसकी consignor के पास हुई होनी है, bill receivable account to Aslam account, यानी असलम को पैसे देने क्योंकि एडवांस लिया एक तरह का, तो रेफरेंस तो बिल रिसीवेबल का आएगा, लेकिन असलम अकाउंट की क्रेडिट साइड पे लिख देंगे चालीस हज़ार। और उसके बाद consignment अकाउंट है, ये उसके एक्सपेंस है सैंतीस पचास जो कि उसने टोटल किए हुए हैं, ये कहाँ से आ रहे हैं, ये ये वाले हैं, आपको लग रही होगी समझ, तीन हज़ार दो सौ पचास और पाँच सौ ये ऐड किया तो सैंतीस पचास ये आ गया। उसके बाद consignment अकाउंट है जो कि कमीशन है उसका तिरसठ सौ जो कि हमने अभी ऊपर कैलकुलेट किया था, ये वाली रकम, ठीक है, ये कमीशन ये आ जाएगा इसका, मतलब कि उसने अपने ये बिल के पैसे भी रख लेगा, अपने एक्सपेंस के भी रख लेगा, अपना कमीशन भी रख लेगा और ये बैड डेट्स के भी वो काट लेगा, क्योंकि हमने इधर जो सत्तर हज़ार लिखा है इसमें ये पैंतीस सौ शामिल है, हालांकि ये हमने उसे पैंतीस सौ लेना नहीं है। क्यों नहीं लेना, क्योंकि ये हम उससे तब लेते अगर हम उसको डेल क्रेडिटर कमीशन दे रहे होते। अब तो हम उसको डेल क्रेडिटर कमीशन नहीं दे रहे, तो इसका मतलब ये नुकसान हमारा है, उसको जब ये पैसे मिले ही नहीं तो वो इस सत्तर हज़ार में से ये देगा भी नहीं।
तो इसका मतलब consignment अकाउंट का रेफरेंस बैड डेट्स और यहाँ पे पैंतीस सौ आ जाएगा और दैट्स इट, सत्तर हज़ार आ गया। इसमें से ये सारे निकाल दो, ये चालीस हज़ार, सैंतीस पचास, तिरसठ सौ, पैंतीस सौ, तो इसकी डेबिट साइड ज़्यादा आ रही है, मतलब ये हमारा अभी डेटर है, इससे हमने पैसे सोलह हज़ार चार सौ पचास अभी भी लेने हैं। इसके बारे में उसने कोई नहीं कहा कि रेमिटेंस उसने भेजी है नहीं भेजी, इसका मतलब बैलेंस कैरी डाउन है, बैलेंसिंग फिगर है। ये पैसे हमने सोलह हज़ार चार सौ पचास अभी असलम से लेने हैं, मतलब ये हमारा डेटर है। लें जी, यहाँ तक उम्मीद है आपको समझ लगी होगी और क्वेश्चन कोई रह तो नहीं गया, लेकिन फिर भी हो सकता है आपके माइंड में अगर कोई आ रहा है तो उसको आपने कमेंट्स में पोस्ट कर देना है और मैं कोशिश करूँगा इंशाल्लाह उसको as soon as possible answer करने की। अगर आपको Multipedia की वीडियो अच्छी लगी उसको आप लाइक कर लें, शेयर कर लें दूसरों के साथ। अगर आपको अच्छी नहीं लगी उसको कर दें डिसलाइक। और वीडियो देखने का शुक्रिया।